हेलो फ्रेंड, मैं Brajesh Kumar official YouTube channel government jobs for you में आपका स्वागत है। यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है और सरकारी नौकरी से संबंधित है। इस वीडियो में एक बड़ी वैकेंसी के बारे में बताने वाला हूं और यह जो वीडियो है तीन notification को एक में इंक्लूड करके वीडियो बना रहा हूं, इसलिए आपको स्टार्टिंग में आप सोचते हैं कि दो मिनट वीडियो देख लूँगा तो पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो इसमें मैं तीन notification मर्ज कर रहा हूं और तीनों notification में अलग अलग पद के लिए आवेदन आमंत्रित हैं, तो इसलिए आप वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा, तभी आपको समझ में आएगा। और सबसे पहले मैं बता दूं कि यह वैकेंसी है जो सरकारी नौकरी के लिए है और बिहार में सरकारी नौकरी के लिए आवेदन आमंत्रित है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने से संबंधित डिटेल जानकारी के बारे में। उससे पहले मैं बता दूं कि इस चैनल पर डेली सरकारी नौकरी से रिलेटेड वीडियो अपलोड की जाती है और आप अभी तक अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करके रखें, क्योंकि सरकारी नौकरी से रिलेटेड वीडियो का notification आपको मिलती रहे। और वीडियो को लाइक जरूर करें, जिससे कि मोटिवेट होकर मैं इसी तरह का अपडेट वीडियो बनाता रहूँ। अब इसमें जो वैकेंसी है, सुरक्षा प्रहरी और चालक यानी ड्राइवर के लिए आवेदन आमंत्रित है। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना कल से शुरू होगा, यानी 25 जुलाई से ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना शुरू होगा और साढ़े नौ बजे मॉर्निंग टाइम में एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना शुरू हो जाएगा। ऑनलाइन शुल्क जमा करना भी शुरू हो जाएगा और ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने और शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि यानी एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की अंतिम तिथि है जो इक्कीस आठ दो हज़ार तेईस तक रात्रि को 12 बजे तक ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं और 22 अगस्त 2023 रात्रि को 12 बजे तक आप एप्लीकेशन शुल्क जमा कर सकते हैं। यहाँ तक तो समझ में आ गई होगी। अब हम बात करते हैं अदर डिटेल जानकारी। तो देखिए यहाँ पे हेल्पलाइन नंबर दिया गया है, इस नंबर से यदि किसी प्रकार की प्रॉब्लम आती है तो आप बात कर सकते हैं। दूसरी बात कि जीमेल आईडी भी दी गई है, जीमेल आईडी के थ्रू भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और इसमें जो है सुरक्षा प्रहरी और सुरक्षा चालक के लिए आवेदन आमंत्रित हैं, यानी गाड़ी चालक के लिए आवेदन आमंत्रित हैं। और पद की हम बात कर लेते हैं कि सुरक्षा प्रहरी के कितने पद हैं, यानी सिक्योरिटी गार्ड के कितने पद हैं, तो कुल बावन पद हैं, इधर बावन पद हैं, इसके अलावा सोलह पद और हैं, बावन और सोलह हैं। और ड्राइवर के लिए चार और एक पाँच पद पर आवेदन आमंत्रित किया गया है। इसमें कैटेगरी वाइज तो आप डिटेल जानकारी देख सकते हैं। सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण बात है कि यह वैकेंसी आई कहाँ पे है, तो बिहार में आया है। और क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि तक अभ्यर्थी को निम्न शैक्षणिक योग्यता होनी चाहिए। कौन कौन सी शैक्षणिक योग्यता है जो कॉलम में दिया गया है। एक तो सातवां पुनरीक्षण वेतन संरचना के स्तर के अनुसार सैलरी दी गई है और सैलरी कितना मिलने वाला है सबसे पहले हम बात कर लेते हैं। तो इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनसत्तर हज़ार एक सौ रुपये प्लस नियमानुसार अनुमानित अन्य भत्ते भी दे हैं। अब क्वालिफिकेशन की बात करें तो राज्य या केंद्र सरकार के इंटरमीडिएट परिषद या बोर्ड द्वारा मान्यता प्राप्त किसी विषय में इंटरमीडिएट, एक तो ये क्वालिफिकेशन है। इसके अलावा शारीरिक मापदंड है, इसमें पुरुष के लिए जो ऊंचाई है 1.6 six seven point five है, यानी one six seven point five centimetre है इसके मामले में। और जो है जो जो चेस्ट है सेवेंटी सिक्स पॉइंट फाइव सेंटीमीटर हैं और दिव्यांग के लिए भी अलग से दी गई है। इस तरह से फीमेल के लिए जो है एक सौ चौवन पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर हैं और जो है दृष्टिहीन के लिए भी इसमें जो दी गई है छः बाई बारह करके लिखा हुआ है चश्मे के हिसाब से। तो इस तरह से आप डिटेल जानकारी देख सकते हैं। और ड्राइवर का जो पद है, इस पद के लिए जो सैलरी है उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ है और प्लस नियमानुसार अनुमान और अन्य भत्ते दे हैं। क्वालिफिकेशन में दसवीं क्लास पास हैं और ड्राइविंग लाइसेंस वैलिड होना चाहिए। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए <coughs> सॉरी जो लिंक है वो वेबसाइट का जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं ट्राई करूंगा कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूं, जहां से डिटेल जानकारी प्राप्त होगी। और ये क्वालिफिकेशन के अतिरिक्त जो सबसे परीक्षा पद्धति की हम बात करते हैं तो इसमें जो है आपके जो है परिचालक और दोनों पद के लिए सीधी भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किया गया है। और सीधी भर्ती में जो है इन दोनों पद के लिए लिखित परीक्षा ली जाएगी और दो चरणों में, जैसे एक शारीरिक मापदंड होगा, मापदंड यानी फिजिकल टेस्ट है, और इसके अलावा सेकेंड में इंटरव्यू है। और जो है दौड़ है जो पचास अंक का दौड़ आपके लिए है, पाँच मिनट तक का दौड़ रखा गया है पचास अंक का, और पाँच मिनट से अधिक और पाँच से बीस मिनट बीस सेकंड तक का आपका है तो चालीस अंक मिलेगा। इसका पाँच मिनट बीस सेकंड से अधिक और पाँच मिनट चालीस सेकंड तक है तो तीस अंक मिलेगा। इस तरह से यह नंबरिंग दी गई है। तो यह तो डिटेल जानकारी आप देख सकते हैं। इसी तरह से जो ड्राइवर का पद है इस पद के लिए भी सेम कंडीशन रखी गई है। इसमें भी जो है चालक के पदों पर सीधी भर्ती के लिए कौशल और प्रायोगिक ट्रेड जांच परीक्षा के लिए पचहत्तर और पच्चीस परसेंट जो अंक हैं, यानी पच्चीस अंक हैं, कुल हंड्रेड मैच है इंटरव्यू के आधार पर पच्चीस अंक हैं। तो यह पद है। इसके अलावा एप्लीकेशन शुल्क की हम बात कर लेते हैं तो बिहार राज्य के अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजात, आर्थिक रूप से कमजोर के लिए चार सौ रुपये एप्लीकेशन शुल्क है। बिहार राज्य के अस्थायी निवासी सभी जनरल और महिला महिला अभ्यर्थियों के लिए भी चार सौ रुपये हैं और बिहार राज्य के अन्य कोटे के अभ्यर्थियों के लिए भी एप्लीकेशन शुल्क जो है और सभी अभ्यर्थियों के लिए आठ सौ रुपये एप्लीकेशन शुल्क है। एप्लीकेशन शुल्क online debit card, credit card के द्वारा पे करना है। इसके बाद ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए जो महत्वपूर्ण निर्देश हैं, यानी इसमें दी गई है कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल कैसे करना है, यह डिटेल जानकारी इसमें दी गई है। तो यह तो एक नोटिफिकेशन हो गया। अब मैं दूसरा नोटिफिकेशन में बताता हूँ कि उसमें भी क्या-क्या डिटेल जानकारी है, क्वालिफिकेशन क्या है। तो नोटिफिकेशन मैं ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा हूँ, आपको दिखा देता हूँ। यह जो वैकेंसी है बिहार में आया है, यानी बिहार विधान परिषद सचिवालय पटना में आवेदन आमंत्रित है। एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने और अदर डिटेल जानकारी तो सेम है, हेल्पलाइन नंबर भी सेम है, यहाँ तक तो मैं नहीं बता रहा हूँ। हमें केवल पद बताना है और पद बताने के उपरांत जो है क्वालिफिकेशन बताना है। तो देखिए, असिस्टेंट के लिए आवेदन आमंत्रित हैं और असिस्टेंट के कुल कितने पद हैं? कुल तीस पद हैं और दस पद, यानी असिस्टेंट के चालीस पद हैं। असिस्टेंट अवधायक के लिए एक पद हैं। डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए कुल जो हैं चौवन पद हैं डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए, जिसमें महिलाओं के लिए चौदह पद हैं। निम्नवर्गीय लिपिक के लिए जो पद हैं, इसमें जो पद हैं बारह पद हैं, जिसमें तीन महिलाओं के लिए हैं। तो यह पद से रिलेटेड डिटेल जानकारी है। कैटेगरी वाइज तो आप डिटेल जानकारी देख सकते हैं। सैलरी की बात करें तो सैलरी बहुत अच्छी है, चौवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये सैलरी है, प्लस नियमानुसार अनुमान्य अन्य भत्ते दे हैं। इसके अलावा क्वालिफिकेशन की बात करें तो राज्य या केंद्र सरकार से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक उपाधि है, यानी बैचलर डिग्री है। इसके अलावा हिंदी टंकन और अंग्रेजी टंकन में गति तीस वर्ड प्रति मिनट के हिसाब से टाइपिंग करना है और कंप्यूटर से रिलेटेड अच्छा ज्ञान होनी चाहिए। और जो सहायक अवधायक का पद है, इस पद के लिए जो सैलरी है पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर एक इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये प्लस अनुमानित अन्य भत्ते दिए हैं। क्वालिफिकेशन में स्नातक मांगा हुआ है, अभी जो मैं कंप्यूटर से रिलेटेड जो डिग्री है वो भी होना चाहिए। डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए भी सैलरी सेम है और क्वालिफिकेशन में इंटरमीडिएट पास होनी चाहिए और साथ में कंप्यूटर पर 800 की डिप्रेशन प्रति घंटा की गति से टाइपिंग करनी है। इसके अलावा ए आई सी टी ई या डो सी ए टी या N I E L I T मान्यता प्राप्त से कंप्यूटर पाठ्यक्रम से संबंधित आपके पास ज्ञान है तो आप जरूर अप्लाई करें। इस या कंप्यूटर दक्षता जांच है तो अप्लाई करें। निम्नवर्गीय लिपिक के लिए जो सैलरी है उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये प्लस अनुमानित अन्य भत्ते हैं। क्वालिफिकेशन में मान्यता प्राप्त संस्था से इंटरमीडिएट पास होनी चाहिए। साथ ही टाइपिंग स्पीड है इंग्लिश तीस वर्ड पर मिनट या हिंदी तीस वर्ड पर मिनट है। और जो वांछित योग्यता है कंप्यूटर पाठ्यक्रम में प्रमाण पत्र जिसे ए आई सी टी ई या D O E A double C या N I E L I T की मान्यता हो होना चाहिए, या ये नहीं है तो इसी के समतुल्य कोई डिग्री होनी चाहिए या कंप्यूटर दक्षता प्रमाण पत्र होनी चाहिए। अब एप्लीकेशन शुल्क की बात करें तो एप्लीकेशन शुल्क जो है इसके इसमें हम देख लेते हैं कि इसमें क्या आप इस पद के लिए एप्लीकेशन शुल्क डिफरेंट है या वही है। तो एप्लीकेशन शुल्क के बारे में हम डिटेल जानकारी देखते हैं। सबसे पहले हम एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट जो है इक्कीस साल पूर्ण कर लिया हो, इक्कीस साल से लेकर और डेटा एंट्री के लिए जो है अठारह साल पूर्ण कर लिया हो। एज लिमिट एक एक जनवरी 2023 तक ही काउंट करना है और 40 वर्ष से ज़्यादा न हो, इस बात को विशेष ध्यान रखना है। जनरल कैटेगरी में सैंतीस वर्ष रखा गया है और कैटेगरी में चालीस वर्ष रखा गया है, महिलाओं के लिए बयालीस वर्ष रखा गया है, अधिकतम एज लिमिट रखी गई है। इसके अलावा यदि प्रशासनिक कार्मिक कोई है तो उनके लिए तिरपन साल रखी गई है।
परीक्षा जो है, परीक्षा के पैटर्न की बात करें तो वस्तुनिष्ठ प्रकार का रिटन टेस्ट होगा, इसके आधार पर सिलेक्शन होगा और कंप्यूटर से रिलेटेड भी प्रश्न पूछा जाएगा क्योंकि कंप्यूटर ज़्यादा मायने रखता है। इसके अलावा हम बात करते हैं सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण जो हमारे पास जो है डिटेल जानकारी, लिपिक के लिए भी परीक्षा जो है हिंदी और इंग्लिश में है, जो है मल्टीपल चॉइस का पेपर होगा और इंटरव्यू भी हो सकता है। इसमें जो डिटेल जानकारी दी गई है इस डिटेल जानकारी के हिसाब से मैं बता रहा हूँ। अब हम बात करते हैं सहायक के लिए सौ अंक का पेपर है जो इसमें सामान्य भाषा ज्ञान से रिलेटेड, पत्र लेखन से रिलेटेड होगा और सौ द्वितीय प्रश्न पत्र है, सौ अंक का है जो दो घंटे का, जिसमें समान अध्ययन से रिलेटेड प्रश्न पूछा जाएगा। सहायक अवधान अवधायक के लिए भी सेम पेपर दो घंटे का रखा गया है। तो यह पेपर से रिलेटेड डिटेल जानकारी है। एप्लीकेशन शुल्क मैं जो अभी मैं जो बताया था कुछ टाइम पहले, यानी फर्स्ट नोटिफिकेशन में बताया था, शायद वही नोटिफिकेशन वही एप्लीकेशन शुल्क है। इस तरह से जो एप्लीकेशन शुल्क हैं थोड़ा सा डिफरेंट है, इसलिए मैं अलग से बता देता हूँ। देखिए, बिहार राज्य के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, आर्थिक जनजाति अभ्यर्थियों के लिए छः सौ रुपये एप्लीकेशन शुल्क है। बिहार राज्य के अस्थायी निवासी सभी जनरल और महिला के लिए, जनरल वर्ग महिला अभ्यर्थियों के लिए भी छः सौ रुपये हैं। बिहार राज्य के चालीस परसेंट या उससे अधिक दिव्यांग के लिए भी छः सौ रुपये हैं और बिहार राज्य तथा अन्य कोटि के अभ्यर्थियों और अन्य राज्यों के सभी कोटि के अभ्यर्थियों के लिए बारह सौ रुपये एप्लीकेशन शुल्क है। तो यह एप्लीकेशन शुल्क से रिलेटेड डिटेल जानकारी है। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। अब हम बात करें दूसरी नोटिफिकेशन जो है, एक और नोटिफिकेशन मैं डाउनलोड करके रखा हूँ। इसमें हम देखते हैं कि यह जो वैकेंसी है बिहार बिहार विधान परिषद सचिवालय में आया है। एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की जो तिथि है सेम है और ऑनलाइन आवेदन करना है। अब पद की हम बात करें तो रिपोर्टर रिपोर्टर के लिए आवेदन आमंत्रित हैं और कुल जो पद हैं बाईस पदों पर आवेदन आमंत्रित किया गया है, यानी सोलह पद हैं और इसमें छः पद रिजर्व में रखी गई हैं, हो सकता है महिलाओं के लिए हो। क्वालिफिकेशन की बात करें और सैलरी की बात करें तो सैलरी जो है तिरपन हज़ार एक सौ से लेकर एक लाख सड़सठ हज़ार आठ सौ रुपये हैं, प्लस अनुमानी अन्य भत्ते दे हैं। अब हम बात करते हैं जो है क्वालिफिकेशन में, तो स्नातक हैं यानी बैचलर डिग्री होनी चाहिए। इसके अलावा हिंदी आशुलिपिक गति एक सौ पचास वर्ड प्रति मिनट हैं और हिंदी टंकन एवं अंग्रेजी टंकन गति पैंतीस वर्ड पर मिनट हैं। इसके अलावा जो है कंप्यूटर पाठ्यक्रम में प्रमाण पत्र पर जिसे ए आई सी टी ई या कंप्यूटर पाठ्यक्रम में इलेक्ट्रॉनिक प्रत्यायन विभाग या N C R T E की मान्यता प्राप्त हो या D O E A C C या N I E L I T द्वारा मान्यता प्राप्त विषयों के पाठ्यक्रम या अवधि के संदर्भ में ओ लेवल के समतुल्य विषय या कंप्यूटर का दक्षता होना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पे एक नोट भी दिया है कि जो अपेक्षित आशुलिपि गति वाले प्रत्याशियों की पर्याप्त संख्या उपलब्ध नहीं होने की स्थिति में 140 शब्द प्रति मिनट के आशुलिपि गति पर इस शर्त के साथ नियुक्ति के लिए विचार किया जा सकेगा कि वे एक वर्ष के भीतर 150 वर्ड प्रति मिनट की गति आशुलिपिक जांच में उत्तीर्ण प्राप्त कर लेंगे। तो यह है कि फ्यूचर में भी आप टाइपिंग स्पीड बढ़ाकर और बढ़ा लेते हैं तो भी आपका एक साल के नियुक्ति के बाद आपको फिर से पुनः टाइपिंग करके और पूरी डिटेल जानकारी प्रूफ करके और आपको देना है, उसके बाद आपका परमानेंट नौकरी लग जाएगी। तो इस तरह से यह आवेदन आमंत्रित किया गया है। तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। अब हम बात करें कि जो परीक्षा है दो चरणों में आपके पेपर होंगे, प्रारंभिक परीक्षा है और मेन पेपर है जो मल्टीपल चॉइस का होगा। तीन चरण में आपके पेपर हैं, बहुविकल्पी टाइप का पेपर होगा जिसमें हिंदी आशुलिपिक जांच भी है और हिंदी अंग्रेजी टाइपिंग भी है और इंटरव्यू लास्ट में है। तो सभी वैकेंसी के लिए ये तीन पेपर हैं और दो पेपर हैं और लास्ट में इंटरव्यू है, इसके आधार पर सिलेक्शन होगा। और यहाँ पे पासिंग क्राइटेरिया भी दी गई है। तो इसलिए आपको क्या करना है कि जो है एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने से पहले notification डाउनलोड करके डिटेल जानकारी एक बार पढ़ लें, उसके बाद ही एप्लीकेशन फॉर्म फिल करें। एप्लीकेशन शुल्क की बात करें तो एप्लीकेशन शुल्क सेम है जो अभी मैं तो कुछ टाइम पहले दूसरे notification में बताया था, वही एप्लीकेशन शुल्क है। और ऑनलाइन आवेदन करने से पहले notification को अच्छे से पढ़कर ही ऑनलाइन आवेदन करें। और यह वैकेंसी तो मैं बता ही दिया था कि बिहार में आया है और बिहार में बिहार विधान परिषद सचिवालय में एक बड़ी वैकेंसी के लिए notification जारी की गई है। इसी के साथ धन्यवाद।